Hello, good evening all of you, good evening. कैसे हैं आप लोग? जल्दी से फटाफट लाइव आ जाएंगे और सेशन को अपने दोस्तों अपने मित्रों के बीच शेयर कर देंगे। Good evening all of you, good evening. जल्दी से एक बार लाइव आ जाएं, <clears throat> session को अपने दोस्त अपने मित्रों के बीच सभी लोग फटाफट शेयर कर देंगे। ऑडियो वीडियो क्लियर है? ऑडियो वीडियो क्लियर है? एक बार सभी लोग बता देंगे फटाफट, अपने सभी लोग लाइव आ जाएंगे। सभी लोग एक बार बताएंगे ऑडियो वीडियो क्लियर है, जल्दी से एक बार लाइव आ जाएंगे और सेशन को अपने दोस्तों अपने मित्रों के बीच सभी लोग शेयर कर देंगे। फटाफट लाइव आ जाएंगे, फटाफट शेयर कर देंगे। ऑडियो वीडियो क्लियर है? सभी लोग लाइव आ जाएंगे, एक बार बता देंगे ऑडियो वीडियो क्लियर है। Good evening all of you, good evening, good evening. सभी का बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। साउंड बढ़ाना है, थोड़ा सा मैं बढ़ा दे रहा हूँ, एक मिनट, एक मिनट महमूद, एक minute. Good evening all of you, फटाफट लाइव आ जाएंगे। क्लियर है सब कुछ? बिल्कुल बिल्कुल। यार यूट्यूब इस पर खोल दो ना, खुल नहीं रहा है, कुछ मांग रहा है। Good evening all of you, good evening, good evening. चलिए तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज मैराथन का तीसरा दिन है और दो दिन हम लोग काफ़ी अच्छे तरीके से प्रश्नों को किए और प्रश्नों के माध्यम से हम लोग पूरा बिहार जीएस को अच्छे तरीके से हम लोग कर रहे हैं, समझ रहे हैं और जानने की कोशिश कर रहे हैं। आप सभी को पता होगा कि बिहार शिक्षक भर्ती हो या कोई भी परीक्षा हो, बिहार जीएस का कितना इम्पोर्टेंट होता है। तो आज इसको तीन पार्ट में हम लोग करने वाले हैं। तीन पार्ट में कैसे करेंगे सर बता दीजिए। पहला बीस सवाल जो होगा वो बिहार के इतिहास का होगा। क्या हाँ, कौन सा सवाल होगा? बिहार इतिहास का सवाल होगा, याद रखोगे, पहला ट्वेंटी सवाल। फिर नेक्स्ट ट्वेंटी सवाल जो होगा वो बिहार के भूगोल का होगा, बिहार ज्योग्राफी होगा, जहां से हमेशा एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। और तीसरा बीस सवाल जो होगा वो बिहार करंट अफेयर्स का होगा, यानी कि बिहार सीए का होगा 2023 का। तो 60 सवालों को करेंगे बिल्कुल बहुत ही अच्छे तरीके से, है ना। पूरा का पूरा रिवीजन होगा और इस रिवीजन के बाद आज आप लोगों से विचार विमर्श करेंगे और चर्चा करेंगे कि आगे टॉपिक वाइज पहले क्या करना है। तो तीन सेक्शन में आप लोग बताएंगे। सबसे पहले आप लोगों को क्या जरूरत है, क्या सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए, फटाफट सभी लोग बताएंगे और सेशन को एक बार शेयर कर देंगे। सभी लोग सेशन को शेयर कर देंगे। जल्दी से सौ का संख्या पूरा हो जाए फिर मैं स्टार्ट कर दूंगा।
चलो, तो एक मोटिवेशनल थॉट आप सभी लोगों के लिए, बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करो, टूट जाता है शीशा पत्थर की चोट से, टूट जाए पत्थर ऐसा शीशा का तलाश करो, है ना। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फटाफट करेंगे, है ना, फटाफट होगा, बहुत जल्दी होगा, लेकिन आप सभी को जवाब भी तो फटाफट देना पड़ेगा, जवाब भी जल्दी देना पड़ेगा। आज इस तीन टॉपिक में बताओगे आपका सबसे ज्यादा गलती कहाँ हो रहा है। बिहार हिस्ट्री, यहीं से सवाल आता है, बिहार आर्ट कल्चर से पीटी में नहीं आता है, बिहार ज्योग्राफी, है ना, और बिहार सीए। पहले हम लोग बिहार हिस्ट्री से स्टार्ट करते हैं और बेहतरीन तरीके से करते हुए आगे जाएंगे। <clears throat> पहला सवाल है, पहला, आज दिन भर कोई बात नहीं एसडीएम बाबू, आपको नहीं पढ़ना, सभी लोगों को पढ़ने दीजिए, है ना। पटना नगर पर 24 जून सत्रह सौ तिरसठ को किसने अधिकार कर लिया था? पटना पे सत्रह सौ तिरसठ पे किसने अधिकार कर लिया था? एलिस ने, अलेक्जेंडर ने, हेक्टर मुनरो ने, कार्नवालिस ने। जल्दी से बताओगे, सभी लोग फटाफट बताएंगे, सभी लोग एक बार फटाफट बताएंगे जल्दी से। पटना नगर पर किसने अधिकार कर लिया था? सत्रह सौ तिरसठ की बात है, 1763 की बात है, शेयर करते रहेंगे, है ना। तो एलिस ने किया था, आप सभी को पता है एलिस जो था वो पटना में कंपनी का प्रधान था। क्या था? पटना के अंग्रेजों के फैक्ट्री में अली गौहर का राज्याभिषेक हुआ था और यहाँ पे वो कंपनी का प्रधान एलिस ही था। एक्चुअली हुआ क्या था घटना, 1760 की एक घटना है, 1760 की एक घटना है, याद रखोगे। इस घटना में हुआ था मीर जाफर के स्थान पे, आप सभी पढ़े होंगे, आसानी से समझोगे, मीर जाफर के स्थान पे मीर कासिम को बना दिया गया था। ये सुने थे कि नहीं सुने थे? मीर जाफर के स्थान पे मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया गया था, सुने होंगे, है ना। और नवाब बनने के बाद मीर कासिम बहुत खिलाड़ी आदमी था, इसने क्या किया, मुर्शिदाबाद से हटा के, कहाँ से, मुर्शिदाबाद जो कैपिटल हुआ करता था बंगाल में, वहाँ से हटा के इन्होंने अपनी राजधानी कहाँ बना ली, मुंगेर बना ली, आप सभी को पता होगा, है ना। और भारतीय व्यापारियों को चुंगी देने से इन्होंने स्वतंत्र कर दिया, टैक्स देने से स्वतंत्र कर दिया।
और इसी के विरोध ने एलिस यहाँ आता है, पटना में लूटपाट मचाता है, पटना में अधिकार कर लेता है। तो एलिस की कहानी समझ में आया है ना, एलिस क्यों आता है यहाँ पे समझ में आ रहा है। मीर कासिम का पीछा करते हुए आता है। मीर कासिम बहुत खिलाड़ी आदमी था भाई। मुंगेर में जो बंदूक फैक्ट्री सब देख रहे हो ना, ये कहीं ना कहीं मीर कासिम का ही देन था, एक नंबर का खिलाड़ी आदमी था। चलो पहला हिस्ट्री का सवाल आप लोगों ने गलत कर दिया, दूसरा मत करना। बिहार के वर्तमान पटना कॉलेज, यहां से कौन कौन पढ़ते हैं? पटना कॉलेज के उत्तरी इमारत में डच फैक्ट्री थी। पटना कॉलेज में बहुत सारा इमारत है, पटना कॉलेज के कंपाउंड में जो उत्तर में जो इमारत था, यहाँ पे पहले डच फैक्ट्री था, याद रखोगे, डच फैक्ट्री था। अब क्या है, वर्तमान में गुलजार बाग स्थित गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस क्या थी? गुलजार बाग में जो अभी गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस है, ये पहले क्या हुआ करती थी, है ना, ये पहले क्या हुआ करती थी? फ्रांसीसियों का फैक्ट्री, अंग्रेजों का फैक्ट्री, डच का फैक्ट्री या डेन का फैक्ट्री? तो ये हुआ करता था अंग्रेजों का फैक्ट्री, याद रखोगे। जॉब चनार्क यहाँ के प्रधान थे। चनार्क साहब का नाम सुने होंगे इतिहास में, चनार्क यहाँ के प्रधान थे, याद रख लोगे। क्लियर है? बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट सवाल है, बिहार क्षेत्र में सत्रह सौ सत्तावन अंठावन के मध्य में मीर जाफर एवं अंग्रेजों का विरोध किसने आरंभ कर दिया था? सत्रह सौ सत्तावन अंठावन के मध्य में मीर जाफर और अंग्रेजों का विरोध किसने करना शुरू कर दिया था? बिहार के कौन व्यक्ति थे जो इस टाइम सबसे पहले अंग्रेजों के साथ साथ मीर जाफर का विरोध किए थे? बीस सवाल हिस्ट्री का है, इक्कीसवां सवाल ज्योग्राफी से स्टार्ट होगा। मैं बता दे रहा हूं, आज आप लोग सही सही बताएंगे कि तीनों सेक्शन में सबसे ज्यादा आपका सही कहाँ पे हो रहा है, बिहार हिस्ट्री, बिहार ज्योग्राफी या Bihar Current Affairs. उसी के हिसाब से हम टॉपिक वाइज लेके आएंगे, जल्दी से बताओगे। मीर जाफर को जब बंगाल नवाब बनाया गया तो जमींदार लोग विरोध करने लगे। इसमें बिहार के राजा रामनारायण राय थे, पहलवान सिंह थे, कामगार खां एवं सुंदर सिंह थे। ये लोग विरोध करने लगे। ये लोग बिहार के जमींदार थे। ये सभी जमींदार मिलके मीर जाफर और अंग्रेज का विरोध करने लगे।
है ना। तब क्या होगा, इस विरोध के उपलक्ष्य में 1760 में मीर जाफर को हटा के किसको बनाया जाएगा बोलो तो? मीर जाफर को हटा के इसके स्थान पे किसे रिप्लेस किया जाएगा? तो मीर कासिम को बनाया जाएगा, मीर कासिम को बनाया जाएगा। कहीं ना कहीं मीर कासिम को बनाने के पीछे एक रीजन ये भी था, है ना, ये भी था कि भाई जमींदारों का बहुत ज़्यादा विरोध था, बिहार के जमींदारों का। लेकिन मीर कासिम बहुत खिलाड़ी आदमी था, जैसे बनाया गया उसने बोला बाय बाय, हम तो चले अब बिहार शासन करने, और अपने आप को मुंगेर में लाके स्थापित कर लिया। और उसी के गुस्सा से मीर कासिम का पीछा करते हुए एलिस आया था। एलिस ने पटना पे अधिकार किया था। क्लियर है कि नहीं है कहानी की तरह, है ना, क्लियर है। चलो, बिहार में भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था, भवानी मंदिर क्रांतिकारी का स्थापना किसने किया? राम प्रसाद बिस्मिल, बजरंग सहाय, भूपेंद्र नाथ दत्त, सचिंद्र नाथ सान्याल। जल्दी से बताओगे भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था का स्थापना किसके द्वारा किया गया? शेयर लाइक करते रहोगे, आज 200 होना चाहिए क्योंकि आज तीन टॉपिक एक साथ करा रहे हैं हम। बिहार में बंगाल विभाजन के बाद देखो, जैसे ही बंगाल विभाजन होता है ना तो लोगों में देश भावना आना शुरू हो जाता है, राजनीतिक चेतना आना शुरू हो जाता है। बंगाल क्रांतिकारी आंदोलन का केंद्र था, है ना, वरिंद्र कुमार घोष, भूपेंद्र नाथ दत्त, ये सब क्रांतिकारी बंगाल में मिलते थे। और यहाँ पे जो ये स्टार्ट किया गया था भूपेंद्र नाथ दत्त के द्वारा स्टार्ट किया गया था। विवेकानंद के भाई थे ये। भूपेंद्र नाथ दत्त किसके भाई थे? तो विवेकानंद जानते हैं ना, विवेकानंद के भाई थे। और इनके द्वारा क्या स्टार्ट किया गया था? भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था। अगर आपसे पूछा जाए क्रांतिकारी का सबसे बड़ा गढ़, तो वो कहाँ था? बंगाल था। और बंगाल से ही बिहार में क्रांतिकारियों का जन्म हुआ, ये याद रख लोगे। क्लियर है? भूपेंद्र नाथ दत्त बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। वरिंद्र कुमार घोष किसके भाई थे? वरिंद्र कुमार घोष अरविंद घोष के भाई थे, कई बार पूछा जाता है। वरिंद्र कुमार घोष, है ना, ये भी क्रांतिकारी थे और ये अरविंद घोष के भाई थे, याद रखोगे। अरविंद घोष के भाई थे, याद रख लेंगे। क्लियर है? नेक्स्ट है, बिहार में उन्नीस सौ उनतीस में किसान सभा आंदोलन किसने किया? किसान सभा आंदोलन किसके द्वारा किया गया था?
बिहार में तीन प्रांतीय किसान सम्मेलन हुआ है। अगर आपसे पूछा जाए प्रांतीय किसान सम्मेलन, है ना, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रांतीय किसान सम्मेलन कब कब हुआ है, तो तीन आपको याद रखना है। पहला उन्नीस सौ उनतीस में हुआ है, उन्नीस सौ उनतीस में। जगह कहाँ था? सोनपुर। सोनपुर का मेला जानते हो ना, सोनपुर। अध्यक्ष कौन थे? सहजानंद सरस्वती। कौन अध्यक्ष थे? सहजानंद सरस्वती साहब यहाँ पे अध्यक्ष थे। दूसरा कब हुआ है बताओगे? दूसरा कब हुआ है? दूसरा हुआ है चौंतीस में, चौंतीस में हुआ है और ये हुआ है गया में। पुरुषोत्तम दास टंडन अध्यक्ष थे। पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम दास टंडन अध्यक्ष थे, याद रखोगे, टंडन साहब अध्यक्ष थे। और तीसरा कब हुआ है? पैंतीस में हाजीपुर में, 1935 में हाजीपुर में, याद रखोगे। और इसमें फिर से सहजानंद सरस्वती अध्यक्ष थे, सहजानंद सरस्वती अध्यक्ष थे। अब बताओ ये तीनों में से किस सम्मेलन में जमींदारी प्रथा उन्मूलन कानून पास हुआ? जमींदारी प्रथा उन्मूलन कानून किसमें पास हुआ था बताओगे? इसका स्वामी सहजानंद सरस्वती होगा। तीनों में जमींदारी प्रथा उन्मूलन किसमें पास हुआ था? तो तीसरा वाले में, इसमें जमींदारी प्रथा उन्मूलन विधेयक पास किया गया था। जमींदारी प्रथा के विरुद्ध विधेयक पास किया गया था, याद रखोगे। क्लियर है? आज का सवाल है ना बिल्कुल बेमिसाल है, पूरा का पूरा। अगर आज ये 20 सवाल कर लोगे ना तो 40% मॉडर्न बिहार का हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा, 40% आधुनिक बिहार का हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा, याद रखोगे। ध्यान से सुनो, ध्यान से करो, क्लियर है? <clears throat> नेक्स्ट है, यदि नील की खेती करने से छूट चाहते हैं तो नील के किसान को कौन सा क्षतिपूर्ति देना पड़ता था? अगर कोई किसान नील का खेती नहीं करना चाह रहा है, उसके एवज में उसे कौन सा कंपनसेशन देना पड़ता था? अब इसका नाम बताओगे, बट्टा, जजिया, तवान, नजराना। अगर कोई किसान नील की खेती करना नहीं चाह रहा है तो उसे कौन सा चीज दिया जाएगा? बिहार राज्य के चंपारण जिले में नील किसानों का बहुत ज्यादा शोषण हुआ था।
और अंत में गांधी जी आए थे और इस शोषण से मुक्ति दिलाए थे। बताओगे कौन सा कर देना पड़ता था? जल्दी। नजराना नहीं, इसका नाम था तवान। याद रख लोगे, पॉइंट टू बी नोटेड, बहुत अच्छा सवाल है। हमेशा चंपारण सत्याग्रह से और 1857 से सवाल पूछा ही पूछा जाता है, पूछा ही पूछा जाता है। गांधी जी से पूछा जाता है। बीपीएससी ने पूछा था कि गांधी जी को मारने का कोशिश किए थे, किसने बचाया था? बतख मियाँ, है ना, याद रखोगे। तो छह नंबर बिल्कुल क्लियर है। तीन कठिया था पद्धति, यानी कि 20 कट्ठा में तीन कट्ठा नील उपजाना अनिवार्य होता था। नेक्स्ट है बायकॉट, है ना, बायकॉट और स्वदेशी आंदोलन के समर्थन में किस स्थान पर गोल्डन लीग बना था बिहार में? बिहार में गोल्डन लीग कहाँ बनाया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। Patna, Muzaffarpur, Ranchi, Deoghar. Golden league share करोगे, गोल्डन लीग बनाया गया था, जल्दी से बताओगे, है ना। गोल्डन लीग कहाँ बनाया गया था? शेयर करते रहोगे सेशन को, सभी लोग शेयर करोगे। गोल्डन लीग का बात अगर किया जाए तो ये देवघर में बनाया गया था। अच्छा, देवघर क्रांतिकारियों का गढ़ था, क्योंकि देवघर जो है ना वो बंगाल से पास था। देवघर जो है वो बंगाल से पास था, सीमा लगता था वेस्ट बंगाल से, इसलिए यहाँ पे किया गया। और देवघर के रोहिणी है, है ना, रोहिणी में ही, रोहिणी में ही 1857 का विद्रोह का शुरुआत हुआ था। अंग्रेज लोग तैयारी कर रहा था कहाँ पे? अंग्रेज लोग तैयारी कर रहा था पटना में। उन लोग को लग रहा था विद्रोह पटना में होगा, लेकिन विद्रोह तो देवघर में हो गया, रोहिणी में हुआ। और रोहिणी किस नदी के किनारे है? तो रोहिणी अजय नदी के किनारे है। अजय नदी कहाँ से निकलती है? तो अजय नदी जमुई के बटपाड़ से निकलती है, याद रखोगे, जमुई के बटपाड़ से निकलती है अजय नदी, याद रखोगे, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का गवाह कौन कौन नदी बना? तो सबसे पहले सोन नदी बना। सोन नदी के रास्ते से ही दानापुर के सैनिक आरा तक पहुंचे थे, जहां कुंवर सिंह उनका स्वागत किया था। और दूसरा अजय नदी के किनारे आपका 1857 विद्रोह की शुरुआत हुई थी। तो सभी लोग शेयर करते रहोगे सेशन को, बहुत मजा आने वाला आज।
है ना। नेक्स्ट है, भारत बिहार में ठगी अतिक्रम, ठगी अतिक्रम करने का, ठगी अतिक्रम कम करने का श्रेय किसे जाता है? ठगी अतिक्रम कम या खत्म करने का श्रेय किसे जाता है? Earl of Dalhousie, Charles Metcalfe, W D Denison या डब्ल्यू एच स्लीमैन। ये ठगी क्या था? ये ठगी के बारे में कोई बताएंगे, है ना? ठगी के बारे में कोई बताएंगे? ये लोग ठग थे जिनका था कि कोई व्यापारी जा रहा तो रास्ते में गला घोंट दिए, है ना, ठग लिए, हत्या कर दिए, क्रिमिनल, है ना, क्रिमिनल थे। तो इसको खत्म करने का किससे जाता है श्रेय? अच्छा, बिहार में बहुत सारे ऐसे, बिहार में पता है हाल फिलहाल तक उठा हुआ बियाह चलता था, लड़का लोग जो ज़्यादा टाइम आए किया, दहेज मांगा, उठा के ले जाता था और शादी हो जाता था। तो बिहार में इस तरह के प्रथा देखने को मिलता था। तो जो ठगी खत्म करने का श्रेय गया था वो किसे गया था, है ना, जल्दी से बताओगे। आठ नंबर का, और W H Sleeman, W H Sleeman को जाता है, याद रखोगे, है ना। विलियम हेनरी स्लीमैन को जाता है, एच फॉर हेनरी होता है, विलियम हेनरी स्लीमैन को जाता है, याद रखोगे। नेक्स्ट है, 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर बम कांड हुआ था। इस बम कांड में किसकी हत्या का प्रयास किया गया था? जज Kingsford, Pringle Kennedy, general Dyer, Pethick Lawrence. किसकी हत्या का प्रयास किया गया था मुजफ्फरपुर में 1908 में? खुदीराम बोस, प्रफुल्ल चाकी। खुदीराम बोस थे और कौन थे जल्दी से बताओगे? खुदीराम बोस, खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी थे। तो इन दोनों के द्वारा किसकी हत्या का प्रयास किया गया? प्रफुल्ल चाकी, है ना, किनकी हत्या का प्रयास किया गया था जल्दी से बताओगे, है ना, जज किंग्सफोर्ड। लेकिन गलती से कहां बम गिर गया? गलती से एक वकील थे प्रिंगले कनेडी, है ना, ये एडवोकेट थे, वकील थे, यहाँ पे जाके इनके गाड़ी के पास बम गिर गया था और इनकी पत्नी और पुत्री की मृत्यु हो गई थी। इसे प्रफुल्ल चाकी से, है ना, प्रफुल्ल चाकी ने पुलिस से बचने के लिए खुद को गोली मार लिए थे और खुदीराम बोस का फांसी दे दिया गया था, याद रखोगे, जज किंग्सफोर्ड, है ना, क्लियर है।
हाँ बिल्कुल। नेक्स्ट सवाल है, बिहार में तिलक तिलक स्वराज्य फंड के लिए कितनी धनराशि एकत्र किया गया था? तिलक स्वराज्य फंड क्या था, है ना? आपके जगह डीजे बज रहा है, डीजे वाला भैया थोड़ा डीजे बजा दे तो आप भी गा के बोलो, थोड़ा साउंड कम कर दे। तो ये जो सवाल है कि तिलक स्वराज फंड में कितनी धनराशि जमा किया गया था, महात्मा गांधी के आंदोलन को सफल बनाने में सबसे बड़ा हाथ किसी का था तो वो तिलक का था। असहयोग आंदोलन के का जब एक साल के अंदर एक करोड़ का लक्ष्य रखा गया था। आप देखो असहयोग आंदोलन चल रहा है, अंग्रेजों का सहयोग नहीं करना है, तो इस आंदोलन को चलाने के लिए पैसे की भी जरूरत थी, तो एक एक साल में एक करोड़ जमा रख करने का ये लक्ष्य रखा गया था, याद रखोगे। तो गांधी जी ने तिलक की पुण्यतिथि पर तिलक स्वराज्य फंड का स्थापना की। तिलक साहब का जन्म आप सभी को पता होगा महाराष्ट्र के रत्नागिरी में हुआ था। मराठा दर्पण, केसरी ये सब लिखे थे। और बिहार से कितना लक्ष्य रखा गया था ये बताओगे। बिहार से लक्ष्य रखा गया था नौ लाख बयालीस हजार। बिहार से लक्ष्य रखा गया था नौ लाख बयालीस हजार, लेकिन बिहार से कलेक्शन कितना हुआ था तो साढ़े सात लाख हुआ था, याद रखोगे। क्लियर है? कहीं नहीं मिलेगा ये सब क्वेश्चंस, इतने इंपॉर्टेंट और इतने अच्छे सवाल कहीं नहीं मिलने वाला है। कहाँ जा रहे हो आजाद, देख के जाओ, बहुत मजा आने वाला है, बहुत अच्छा सेशन रहने वाला है, देखो आनंद लो। ठीक है, चलो नेक्स्ट सवाल है, चंपारण आंदोलन का परिणाम, चंपारण आंदोलन का रिजल्ट के संबंध में कौन सा बातें सत्य है? तीन कठिया प्रथा का अंत हो गया, सभी रैयत के लगान को घटा दिया गया, बगान मालिक द्वारा वसूल किए गए अवैध नगद रुपये में 25% वापस किया गया था। उपर्युक्त में सभी या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से फटाफट बताओगे और सेशन को शेयर भी करोगे। चंपारण आंदोलन का रिजल्ट क्या हुआ? आप लोग बस एक ही रिजल्ट जानते होंगे कि तिनकठिया पद्धति समाप्त हो गया। जी नहीं, ये सारे काम यहाँ पे हुए थे, ये सारे काम यहाँ पे हुए थे, याद रख लोगे। तिनकठिया भी खत्म हुआ, सभी रैयत का लगान घटा दिया गया और बगान मालिक के द्वारा जो वसूला गया था उसमें 25% को वापस कर दिया गया, याद रखेंगे।
बारह दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को बिहार नौजवान सम्मेलन, बिहार नौजवान सम्मेलन पंडित प्रजापति मिश्र की अध्यक्षता में कहाँ हुआ था? नौजवानों की सम्मेलन हुआ था, है ना। कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में। इस समय साइमन कमीशन बिहार आ रहा है, यही वो टाइम है, आपको पता है, व्हाइट कमीशन जिसे कहा गया है, साइमन कमीशन बिहार आ रहा है और साइमन कमीशन का विरोध किया गया था, याद रखोगे। कहां पे हुआ था? तो बोलोगे मुंगेर में हुआ था, है ना, मुंगेर में हुआ था, याद रखोगे। जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण ने युवकों को गोरिल्ला युद्ध, गोरिल्ला युद्ध में ट्रेनिंग करने के लिए आजाद दस्ता का गठन कहां पे किए थे? नेपाल में, भागलपुर में, पटना में, छपरा में। जल्दी से बताओगे कहां पे गठन किया गया था, फटाफट। सवाल कैसा है बोलोगे, सब लोग बताओ। सवाल आधुनिक बिहार के इतिहास का मस्त मस्त सवाल है कि नहीं? लग रहा है कुछ नए नए सीख रहे हैं? अगर लग रहा है तो सभी लोग जरूर लाइक करेंगे और सेशन को शेयर करेंगे। ये तो इजी है, कई बार एग्जाम में आया है। नेपाल इसका राइट आंसर होगा। नेपाल हेडक्वार्टर था, बिहार प्रांतीय कार्यालय था। बिहार में राष्ट्रीय चेतना के जागरण का क्या कारण था? बिहार में जो राष्ट्रवाद का इतना जागरण हुआ उसके क्या कारण थे? पाश्चात्य शिक्षा आया इसके कारण, ब्रिटिश सरकार की प्रशासनिक नीतियां, वहाबी आंदोलन, उत्तर बिहार में नील की समस्या, या सारा का सारा क्या कारण था बिहार में राष्ट्रीय चेतना जागा और इतने ज्यादा क्रांतिकारियों का उदय हुआ? हाँ, गोरिल्ला युद्ध के जनक शिवाजी माने जाते हैं। वो बगनखापन के, बगनखा का नाम सुने हो? बगनखा से ही हत्या किए थे, बगनखा पहन के गोरिल्ला युद्ध करते थे। जल्दी से बताओगे तो ई होगा पाश्चात्य शिक्षा, लोगों में शिक्षा आया, लोग जागरूक हुए, ठीक है। ब्रिटिश सरकार का जो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी था बहुत गड़बड़ था, लोगों का शोषण हो रहा था, शोषण हो रहा था। वहाबी आंदोलन का केंद्र पटना था, यहां से लोग जागरूक हुआ। फिर 1857 के क्रांति ने लोगों को जागरूक किया और फिर नील का समस्या, ये सारा का सारा जब जमा हुआ, कहा जाता है ना विस्फोट होगा, थोड़े थोड़े बारूद जब जमा होंगे तो ये विस्फोटक का रूप ले लेगा, याद रखोगे।
निम्नलिखित में कौन गया षड्यंत्र केस, कोई बताओगे गया षड्यंत्र केस क्या है? गया वाले लोग बताओगे ये षड्यंत्र क्या है, जल्दी से बताओगे। से संबंधित थे सहदेव सिंह, उमानाथ शर्मा, बृजभूषण सहाय, फणींद्रनाथ घोष। कौन संबंध थे? पुलिस को गया जिले में बम बनाने का सामग्री मिला था बहुत ज्यादा। गया जिले में बम बनाने का, बम जिससे बनाते हैं, बम बनाने का सामान मिला था, बहुत ज्यादा मात्रा में मिला था, और इसी को कहा गया गया षड्यंत्र। क्या कहा गया? इसी को कहा गया गया षड्यंत्र, याद रखोगे। तो गया षड्यंत्र के में कौन कौन लोग शामिल थे, पंद्रह का जवाब दोगे। और इसमें मेन जो अभियुक्त थे वो फणींद्र नाथ घोष थे, या कौन शामिल नहीं थे, सॉरी कौन शामिल नहीं थे ये पूछा गया है। तो फणींद्र नाथ घोष शामिल नहीं थे, बाकी सहदेव सिंह, उमानाथ सिंह और बृजभूषण सहाय ये तीनों शामिल थे, याद रखोगे। नेक्स्ट है, बिहार में असहयोग आंदोलनकारी मौलवी मोहम्मद शफी, मौलवी मोहम्मद शफी ये असहयोग आंदोलन में काफी सक्रिय थे। ये बिहार में कहाँ से रहने वाले थे, है ना, कहाँ से रहने वाले थे, जल्दी से बताओगे। शेयर नहीं कर रहे हैं, टेलीग्राम पे हैं खुशी जायसवाल, कैसे नहीं मिलेंगे, सर्च करना chetan sir मिल जाएगा। आप लोग आज शेयर नहीं कर रहे हो सेशन को, बहुत गलत बात है। आज शेयर करोगे तभी कल से टॉपिक वाइज लेके आएंगे, बताओगे। और ये होगा बी, मुजफ्फरपुर से संबंध रखते हैं, याद रखोगे। मोतीपुर जहां पे आपका फूड पार्क बना है। चंपारण आंदोलन के समाप्ति के उपरांत गांधी जी ने किसे अपने मोतिहारी कार्यालय का कार्यभार सौंपकर वापस लौट गए थे? राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद, श्यामनंदन सहाय, जनकधारी प्रसाद। किसे सौंप के वापस लौट गए थे? बहुत अच्छा सवाल है। देखो पीकू ने ग्रुप कमेंट कर दिया, चेतन सिंह जी के, सर्च करोगे मिल जाएगा। आज सेलेक्टेड सवाल है और तीन सवाल के बाद फिर स्टार्ट होगा बिहार का ज्योग्राफी और फिर बिहार का करंट भी करेंगे। तो ये थे जनकधारी प्रसाद, याद रखोगे।
12 दिसंबर 1911 को किस ब्रिटिश राजा ने बंगाल से पृथक कर उड़ीसा भी जिसमें सम्मिलित था प्रांत का गठन किया गया था? 12 दिसंबर 1911 को किस ब्रिटिश राजा ने बंगाल से अलग बिहार का प्रांत का एक गठन किया गया था? जल्दी से बोलो। 18 का सवाल है, फटाफट आप लोग जल्दी से बता दोगे, है ना। बंगाल बिहार को उसमें उड़ीसा भी शामिल था, याद रखोगे। तो इसका नाम होगा सी जॉर्ज पंचम। जॉर्ज पंचम याद रखोगे, जॉर्ज पंचम। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम भाग लिया था? बहुत अच्छा सवाल। जो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे वो कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार भाग लिए थे? जल्दी से बताओगे, जल्दी से बताओगे किस अधिवेशन में पहली बार भाग लिए थे? किस अधिवेशन में पहली बार भाग लिए थे? तो वो बांकीपुर पटना के अधिवेशन में पहली बार भाग लिए थे, याद रखोगे। बिहार में 1922 में झंडा संबंधित विवाद कहाँ पे हुआ था? ये विवाद क्या है बताओगे जल्दी से। सैंडिस कंपाउंड में अंग्रेजों से ऊंचा झंडा फहरा दिया गया था। सैंडिस कंपाउंड भागलपुर में अंग्रेज से ऊंचा झंडा, अंग्रेज का झंडा ऐसे है ना, तो बोला भैया हम लोग फहराएंगे ऐसे, यही था झंडा विवाद, तुम लोग से ज्यादा बड़ा झंडा फहराएंगे। तो ये झंडा विवाद कहाँ पे हुआ था? तो भागलपुर में हुआ था, याद रखोगे। झंडा ऊंचा रहे हमारा। तो ये 20 सवाल जो थे वो कौन कहाँ से थे, कैसा लगा आपको? 20 सवाल था आधुनिक बिहार के इतिहास का। मैराथन में बिल्कुल पूरा चीज मैनेज करके हम लोग करेंगे। आधुनिक बिहार का इतिहास था। अब जो 20 सवाल हम नेक्स्ट करने जा रहे हैं वो बिहार का भूगोल है। आप लोग बताओगे लास्ट में सबसे कमजोर आप लोग का क्या है। बिहार का ज्योग्राफी स्टार्ट करते हैं, बिहार का ज्योग्राफी स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले आप लोग फटाफट तैयार हो ज्योग्राफी के लिए? तैयार हैं ज्योग्राफी के लिए? चलो नेक्स्ट है, है ना, बिहार राज्य के परमंडल के संबंध में निम्न कौन सा कथन असत्य है? परमंडल के संबंध में मगध परमंडल के जिले हैं। आपको देखो सभी लोगों को ये मैप याद रखना चाहिए और नौ परमंडल में किस परमंडल में कौन कौन जिले हैं ये बताओगे।
ठीक है, मगध प्रमंडल में जिले हैं गया, जहानाबाद, नवादा, औरंगाबाद, अरवल। तिरहुत प्रमंडल के जिले हैं पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, वैशाली। सारण प्रमंडल के जिले हैं चंपारण, वैशाली, गोपालगंज, शिवहर, सिवान। पूर्णिया प्रमंडल के जिले हैं अररिया, किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया। आप लोगों के पास मैप भी सामने है, सही आंसर बताना है, जल्दी से बताना है। गलत पूछा गया है, गलत पूछा गया है, गलत बताना है। कौन सा कथन गलत है जल्दी से बताना है। तो ये सी हो जाएगा, 21 का सी हो जाएगा। सारण प्रमंडल में चंपारण कहाँ से आ गया? सारण प्रमंडल का हेडक्वार्टर छपरा है और सारण, सिवान, गोपालगंज है। इसमें कौन कौन है? गोपालगंज तो है ही, सिवान तो है ही और सारण है। शिवहर नहीं है इसमें, शिवहर नहीं है, वैशाली नहीं है, चंपारण नहीं है, याद रखोगे। ठीक है, क्लियर है। तो प्रमंडल याद रखना है। पटना प्रमंडल में छह जिले, देखो यहाँ कलर से दिए हुए हैं, ये कलर वाला जो है वो पटना प्रमंडल है, ये सारण प्रमंडल है। मगध में पांच जिले हैं, है ना, मुंगेर में छह, तिरहुत में छह, सारण में तीन जिले, दरभंगा में तीन जिले, कोसी में तीन जिले, पूर्णिया में चार जिले और सबसे कम देखोगे ये भागलपुर वाला में दो जिला है, याद रख लोगे। ये मैप याद रखोगे, मैं दे दूंगा, मैप से याद रखोगे। प्रमंडल से सवाल पूछ लेगा और जिला से सवाल पूछ लेगा। शंकरपुर नामक जगह पर टेलकॉम स्टेटाइस टाइप का खनिज पाया जाता है, ये बिहार के किस जिले में है? शंकरपुर एक मिनरल एरिया है, ये बिहार में कहाँ पे है? सेलखड़ी जानते हो ना, सेलखड़ी पाया जाता है, ये कहाँ पे है? शंकरपुर बताओगे, है ना। तो शंकरपुर मुंगेर में है, याद रखोगे, मुंगेर में है, है ना। पूर्णिया में फायर क्ले पाया जाता है, गया में अबरक पाया जाता है, जमुई में सोना पाया जाता है, याद रख लोगे। और ये मुंगेर में ही एक सीडो ऑपरेशन चला था। कौन सा ऑपरेशन? सीडो ऑपरेशन। किसके लिए चला अभी हाल फिलहाल में? सीडो ऑपरेशन मतलब सर्च एंड डिस्ट्रॉय, ये चला है नक्सलवाद के खिलाफ, नक्सलवाद के खिलाफ चला है सीडो ऑपरेशन, याद रखोगे। शेयर करते जाओगे।
गंगा के दक्षिणी मैदान में निम्नलिखित में कौन सी नदी प्रवाहित नहीं होती है? ये देखो, ये गंगा नदी है, इसके ऊपर वाला भाग को कहा जाता है उत्तर मैदान, है ना, गंगा का उत्तरी मैदान, और इसको दक्षिणी मैदान कहा जाता है। दक्षिणी मैदान में जो मुख्य रूप से नदियां बहती है वो आपका है कर्मनाशा, अपवित्र माना जाता है। सोन नदी सबसे लंबा, पुनपुन, फल्गु, क्यूल, अजय। तो कौन सा नदी नहीं बहता है जल्दी से बताना है, है ना, कौन सा नदी नहीं बहता है? बागमती तो पकड़ लिए, बागमती पकड़ लिए। पैमार का नाम सुने हो? पैमार यहाँ की सहायक नदी है, छोटी नदी है जो कि दक्षिणी में बहता है, याद रखोगे। बागमती महाभारत श्रेणी से निकलती है, देखो यहाँ पे बागमती महाभारत श्रेणी से निकलती है, सीतामढ़ी के पास बिहार में एंट्री करती है, याद रखोगे। हाँ बिल्कुल। चलो नेक्स्ट सवाल है, बिहार के किस भाग की औसत ऊंचाई सर्वाधिक है? बिहार ऐसा है देखने में, है ना, बीच में डाउन है, जहां पे गंगा है यहाँ पे डाउन है। तो पूछा गया है कि और देखो गंगा, इधर का भी पानी गंगा में आ रहा है, है ना, इधर का भी पानी गंगा में आ रहा है। तो पूछा गया ऊंचाई किधर का ज्यादा है, गंगा के दक्षिणी मैदान का, तियारा भूमि क्षेत्र का, है ना, उत्तर पश्चिम पर्वतीय भाग का, या गंगा के उत्तरी मैदान का। सबसे ज्यादा ऊंचाई किधर है, है ना, सबसे ज्यादा ऊंचा कहाँ है? बिल्कुल सी होगा। देखो ये चंपारण वाला है ना, यहाँ पे ऊंचा है सबसे ज्यादा, क्योंकि यहाँ है शिवालिक रेंज। क्या है? शिवालिक रेंज है जो कि सबसे ज्यादा है, याद रखोगे। उत्तर पश्चिम में जो पर्वतीय भाग है, कौन सा पर्वतीय भाग है? हिमालय का एक्सटेंशन शिवालिक रेंज जो है वो सबसे ऊंचा है, याद रखोगे, सबसे ऊंचा वाला भाग है, याद रखोगे, ठीक है। सोमेश्वर श्रेणी नेपाल के साथ कितने किलोमीटर का अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्माण करता है? नेपाल के साथ टोटल हमारा जो है ये टोटल है सेवन टू नाइन किलोमीटर। कितना है? सात सौ उनतीस किलोमीटर ये नेपाल के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री है। लेकिन यहाँ पे शिवालिक रेंज है, ये शिवालिक रेंज का कितना लंबाई है नेपाल के साथ हमारा जो बाउंड्री टच कर रहा है? ये मैंने पहले बताया है, जल्दी से बताओगे। 74 किलोमीटर है, याद रखोगे 74। बिहार का ये जो चौड़ाई है वो कितना है, ये वाला, तो बोलोगे 483 किलोमीटर। ये वाला लंबाई कितना है, बोलोगे 345 किलोमीटर। ये सब याद रख लोगे, है ना, गलती नहीं होना चाहिए सभी लोगों का। मैक्सिमम नेपाल के साथ किसका सीमा है, तो बोलोगे पश्चिमी चंपारण का। मिनिमम किसका है, तो सुपौल का, है ना, सुपौल का याद रखोगे। मैक्सिमम पश्चिमी चंपारण का और मिनिमम सुपौल का है, सभी लोग याद रखेंगे। जल्दी से फटाफट बताओगे सवाल कैसा है। नेक्स्ट है बिहार के आमझोर पहाड़िया, आम का महीना है, आमझोर पहाड़िया में पायराइट्स पाया जाता है। पायराइट्स जिसे मूर्ख का सोना कहते हैं, मूर्खों का सोना कहते हैं, पायराइट्स जिसे मूर्ख का सोना कहते हैं, ये पाया जाता है, खान पाया जाता है। वह किस जिले में है? आमझोर की पहाड़ी कहाँ पे है, जल्दी से बताओगे, है ना। इसको सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने में इसका यूज होता है पायराइट्स का, और पायराइट्स पाया जाता है आपका रोहतास में। और यहाँ पे कौन सा चट्टान पाया जाता है, यहाँ पे विंध्यन चट्टान पाया जाता है। विंध्यन चट्टान जो कि इकोनॉमी रूप से काफी रिच होता है, याद रखोगे रोहतास में विंध्यन चट्टान पाया जाता है, है ना, विंध्यन चट्टान पाया जाता है, याद रखेंगे। क्लियर है, शेयर करते रहोगे। नेक्स्ट है बिहार राज्य का गोपालगंज जिला क्यों प्रसिद्ध है? अभी अगर बोला जाओगे तो पहला ऑक्सीजन पार्क बिहार का यही है। पहला ऑक्सीजन पार्क बिहार का कहाँ पे है, तो ये गोपालगंज में है। लेकिन गोपालगंज किस खनिज के लिए फेमस है? शोरा का उत्पादन, सेलखड़ी का उत्पादन, टीन का उत्पादन या ग्रेफाइट का उत्पादन। 60 है, 20 ज्योग्राफी का है और उसके बाद लास्ट में 20 Bihar Current Affairs का है। ठीक है, थोड़ा लंबा सेशन होगा लेकिन बेहतरीन सेशन होगा, जुड़े रहोगे सभी लोग, बहुत मजा आने वाला है। गोपालगंज जिला किस लिए फेमस है? तो गोपालगंज, सारण, सिवान, ये सब जिला, गोपालगंज, सारण है, सिवान है, ये सब जिला शोरा के लिए फेमस है। शोरा में क्या होता है? पोटेशियम नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट होता है, जिससे क्या बनता है? विस्फोटक पदार्थ बनता है, याद रख लोगे, सोरा के लिए फेमस है।
हाँ कराएंगे, नेशनल इंटरनेशनल पे भी कराएंगे, टेंशन मत लो। पहले एक बार पूरा इसको रिवीजन करा दें, पूरा अच्छे से रिवीजन करा दें, फिर कराएंगे। शेयर करो, डेढ़ सौ से पार होना चाहिए। डेली मिक्स ही कराएं, कल वोटिंग कराएंगे यूट्यूब पे, अभी आज वोटिंग कराएंगे, जो बोलोगे वही कराएंगे। शोरा के लिए ही नोनिया विद्रोह हुआ था, आप सभी को पता होगा, नोनिया विद्रोह सोरा के लिए हुआ था, नोनिया विद्रोह। इनमें से कौन सा कथन सत्य है? सहरसा जिला उत्तरी बिहार के तराई में है, सहरसा तराई में दिख रहा है क्या? कौन सा कथन सत्य है? सहरसा जिला उत्तरी बिहार के तराई में है, है क्या? देख के बताओ, ठीक है। कांवर झील बेगूसराय और समस्तीपुर की सीमा पर है। कर्मना कर्मनासा नदी बक्सर जिला के पश्चिम में है, है ना। बक्सर जिला ये हुआ और इसका पश्चिम किधर होगा? तो भाई इधर होगा। चीर और सुखतनिया नदी खगड़िया जिला में स्थित है। कौन सा कथन सत्य है जल्दी से बताएंगे, है ना। सॉरी यहाँ पे सी होगा, है ना, सी होगा, याद रखोगे सभी लोग, सी इसका सही होगा। देखो यहीं पे तो कर्मनासा नदी है, बक्सर यहाँ देखते हो ना, इसी जगह पे तो कर्मनासा नदी है, याद रखोगे आप लोग, है ना। ई नहीं लग रहा है, सी होगा। नेक्स्ट है बिहार के दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम समझते हो ना, ये उत्तर, ये दक्षिण, ये पूर्व, ये पश्चिम, ये वाला पार्ट हो गया दक्षिण पश्चिम, ये वाला पार्ट दक्षिण पश्चिम हो गया। दक्षिण पश्चिम की पहाड़ियां, तो पहाड़ी इस जगह पे है, इस जगह पे पहाड़ी है, तो यहाँ पे कौन सा चट्टान पाया जाता है? विंध्यन, टर्सियरी, आर्कियन या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से बताओगे, जल्दी से बताओगे। देखो एक रॉक सिस्टम पूरा का पूरा ये खत्म हो जाएगा, अभी समझना, इस जगह पे विंध्यन पाया जाता है। आपसे अगर पूछे बिहार के सबसे कम भाग पे क्या पाया जाता है, तो ये विंध्यन है, ये विंध्यन चट्टान है, और यहीं पे विंध्याचल पर्वत का एक्सटेंशन भी है। ये एरिया क्या है, तो बोलोगे ये कैमूर और रोहतास का एरिया है, कैमूर और रोहतास का एरिया है। बिहार के दक्षिणी भाग जिसका सीमा झारखंड से लगा हुआ है, यहाँ पे पाया जाता है धारवाड़, धारवाड़ बिहार का सबसे पुराना चट्टान है, सबसे ओल्डेस्ट है, सबसे पुराना है। और जो शिवालिक रेंज है, शिवालिक रेंज इस जगह पे, यहाँ पे टर्सियरी पाया जाता है और सबसे ज्यादा भाग में क्वाटनरी पाया जाता है, ये क्वाटनरी है, ठीक है। मैक्सिमम भाग पे ये टर्सरी, आर्कियन तो यहाँ नहीं है, आर्कियन तो पाया ही नहीं जाता है, विंध्यन इसका आंसर होगा। क्लियर है, विंध्यन इसका आंसर होगा। सभी लोग याद रखोगे, शेयर भी करोगे। तो चार चीज याद रखना, सबसे पुराना, सबसे पुराना पूछे, सबसे पुराना बिहार में कौन है, तो बोलोगे ये है आपका धारवाड़। कितने टाइप के हैं बिहार में, कितने टाइप के हैं, तो चार टाइप का है ना। यहाँ पे विंध्यन और सबसे ज्यादा भाग पे है आपका क्वाटनरी रॉक, याद रख लोगे। भारत में आठ है, बोले तो आर्कियन, धारवाड़, कुडप्पा, विंध्यन, गोंडवाना, ये सब भारत में है। बिहार के किस जिले की सीमा नेपाल से लगने वाले में सर्वाधिक है? नेपाल से टोटल सात सौ उनतीस किलोमीटर का लग रहा है, इसमें सबसे ज्यादा किस जिला का सीमा लग रहा है? सीतामढ़ी, सुपौल, पश्चिमी चंपारण, किशनगंज। सीतामढ़ी, सुपौल, पश्चिमी चंपारण, किशनगंज, किसका सीमा सबसे ज्यादा लग रहा है? जल्दी से बताओगे किसका सीमा सबसे ज्यादा लग रहा है, सभी लोग बताओगे। तो सी होगा, पश्चिमी चंपारण का मैक्सिमम लग रहा है और मिनिमम सुपौल का लग रहा है, मिनिमम सुपौल का लग रहा है। टोटल कितना लग रहा है? Seven to nine kilometre. Shivalik range से कितना लग रहा है? शिवालिक रेंज से नेपाल का सीमा तो सेवेंटी फोर किलोमीटर। क्लियर है? सेवेंटी फोर किलोमीटर क्लियर है। लाइक करो भाई, लाइक शेयर करते रहो, रुकना नहीं चाहिए। डेढ़ सौ पार करो, डेढ़ सौ पार करो सभी लोग। इतना अच्छा मिक्स सवाल कहीं नहीं मिलेगा, सवाल बेमिसाल है, याद रखोगे। नेक्स्ट है, गंगा के दक्षिणी भाग में फैले बिहार के क्षेत्र को क्या कहा जाता है? ये बिहार रहा, ये गंगा रहा, ये दक्षिणी भाग वाले पार्ट को क्या कहा जाता है, यही सवाल में पूछा गया है। गंगा सोन दोआब क्षेत्र, मगध का मैदान, यंग का मैदान क्या कहा जाता है, या सभी का सभी कहा जाता है? जल्दी से बताओगे। थर्टी वन का बताओगे फटाफट।
थर्टी वन का बोलोगे फटाफट क्या कहा जाता है, तो बोलोगे सारा का सारा कहा जाता है। भागलपुर के आसपास का जो क्षेत्र है उसे यंग का मैदान कहा जाता है। भागलपुर में गंगा के पास जो है, पटना के आसपास जो है उसे मगध का मैदान कहा जाता है, और यहाँ पे सोन नदी के पास जो है उसे गंगा सोन दोआब कहा जाता है। ये सारा का सारा दक्षिणी भाग में है, गंगा के दक्षिण भाग में है। रट लोगे पूछ देगा, ठीक है, सब का सब दक्षिणी भाग में है, याद रख लोगे। निम्न बिहार में राजगीर में अनेक जल स्रोत हैं, बताएं निम्नलिखित में कौन सा जल स्रोत राजगीर में नहीं है? सूर्य कुंड, गोमुख कुंड, रामेश्वर कुंड, नानक कुंड, कौन सा राजगीर में नहीं है ये बताना है, है ना, कौन सा राजगीर में नहीं है ये बताना है। एक बार शेयर करोगे सभी लोग। हाँ बहुत सारा नाम है, बताता हूं। देखो नाम को ऐसे रख लो, मैं दो पार्ट में बता रहा हूं। एक आप देखो ब्रह्मकुंड है ना, ब्रह्मकुंड याद रखोगे, ब्रह्मकुंड, ठीक है, सूर्यकुंड, गोमुख कुंड, सूर्य कुंड है ना, उसके बाद गोमुख कुंड, गोमुख कुंड, ठीक है, सूर्य कुंड, गोमुख कुंड, मखदूम कुंड है ना, मखदूम कुंड, ये सारा का सारा राजगीर में है, राजगीर में है, ठीक है, तो याद रखोगे। अब बत्तीस का आंसर बताओ, सी। अब राम जी का पूरा फैमिली, राम जी का पूरा फैमिली मुंगेर में, ट्रिक याद रखोगे, ऋषि कुंड, लक्ष्मण कुंड, सीता कुंड, रामेश्वर कुंड, लक्ष्मी बांध, जितना भी राम जी का पूरा फैमिली कहाँ पे बोलो तो कहाँ पे, मुंगेर में है ना। रामेश्वर कुंड, लक्ष्मण कुंड, सीता कुंड, सारा का सारा मुंगेर में। अच्छा यूपी का नहीं पढ़ा रहे हैं ना, यूपी का बता दोगे जल्दी से। निम्नलिखित में गलत जोड़ी को पहचानिए, है ना, जिला और पहाड़ी दिया है। नालंदा जिला में गिद्धकूट पर्वत है, पश्चिमी चंपारण में सोमेश्वर की पहाड़ी है, मुंगेर में खड़गपुर की पहाड़ी है, भागलपुर में मंदार पर्वत है। अगर सारा का सारा जोड़ी सही है तो इसमें एक से अधिक मारेंगे। थर्टी थ्री का बताएंगे जल्दी से, कौन सा गलत है।
और सभी लोग टेलीग्राम में जरूर जुड़ेंगे। Telegram Chetan sir Testbook या चेतन सिंह जी के सर्च करके जुड़ जाएंगे। पीडीएफ वहीं मिलेगा, पीडीएफ वहीं मिलेगा, याद रखोगे। चेतन सिंह जी के पे या चेतन सर टेक्स्ट बुक पे तो जुड़ जाओगे। डी इसका गलती है, भागलपुर में मंदार पर्वत नहीं है, बांका में है। और इसी बांका में बन रहा है सेकेंड रोपवे बिहार का, सेकेंड रोपवे बिहार का पता होना चाहिए आप लोगों को। क्लियर है? चलो बढ़ाया जाए कारवां को। बिहार के किस जिले की सीमा नेपाल से लगने वाले जिले में सबसे कम है? अभी मैंने बताया सबसे ज्यादा पश्चिमी चंपारण, मैक्सिमम पश्चिमी चंपारण, पश्चिमी Champaran total total seven to nine kilometre, ठीक है। शिवालिक के साथ, शिवालिक रेंज के साथ नेपाल का सीमा 74 किलोमीटर मिनिमम। सुपौल, सुपौल बिहार का पहला कचरा मुक्त शहर है, याद रखोगे, है ना। सुपौल बिहार का पहला कचरा मुक्त शहर है, ये भी नोट कर लोगे। हाँ, सात जिला के साथ भी लगता है नेपाल का सीमा हमारा बिहार के सात जिला के साथ लगता है। बिहार का एकमात्र नदी जिसका उद्गम स्थल जमुई में है, जमुई से निकलती है, वही जमुई जहां सोना निकला है, देश का कहा जा रहा है बयालीस परसेंट स्वर्ण भंडार है। तो कौन सा एकमात्र नदी है जो जमुई से निकलती है, जल्दी से बताओगे। जमुई से निकलने वाला फटाफट आप लोग बता दोगे, है ना। जमुई के बटपाड़ से निकलती है अजय नदी, जमुई के बटपाड़ से, और इधर बंगाल में जाके गिर जाती है अजय नदी, याद रखोगे, जमुई के बटपाड़ से निकलती है। बिहार में पांच से सात किलोमीटर की चौड़ी पट्टी का तराई क्षेत्र कहाँ से विकसित है? देखो ये बिहार का मैप है ना, ये है ना, यहां से लेके यहां तक कहीं पांच किलोमीटर, कहीं छह, कहीं सात, कहीं पांच सात, ये एक पट्टी है जिसे कहते हैं तराई। यहाँ पे तराई क्षेत्र बोलते हैं। और यहाँ पे पाया जाता है तराई मिट्टी, लो लैंड सॉइल, ठीक है। ये कहाँ से स्टार्ट है? पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, अररिया, किशनगंज, है ना। कहाँ से स्टार्ट है? तो पहला से ही जवाब मिल गया, पश्चिमी चंपारण से लेके किशनगंज तक फैला हुआ है, यहाँ से लेके यहाँ तक फैला हुआ है, याद रखोगे। क्लियर है?
चलो नेक्स्ट आते हैं। छपरा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? अब देखो छपरा शहर, छपरा के सारण में ही पहली बार इस बार 2023 में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हो रहा है, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हो रहा है, याद रखोगे। तो छपरा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है, जल्दी से बताओगे। सोन, फल्गु, घाघरा या गंगा? सोन, फल्गु, घाघरा या गंगा? तो बोलोगे घाघरा नदी है, घाघरा नदी है, याद रखोगे, है ना। गंगा नदी के किनारे मेन शहर जो है वो आपका पटना है और भागलपुर है, है ना, भागलपुर है, याद रखोगे। क्लियर है। फल्गु नदी के किनारे गया है आपका, फल्गु नदी के किनारे गया शहर बसा हुआ है। क्लियर है। चलो, बिहार में घोंघा झील कहाँ है? घोंघा झील कहाँ है? कटिहार, बेगूसराय, पटना या नालंदा? घोंघा झील कहाँ पे है? प्रवासी पक्षी के लिए फेमस है घोंघा झील। घोंघा झील कहाँ पे है बिहार में, जल्दी से बता जा, बता देंगे। हाँ, सारण में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ। घोंघा झील कहाँ पे है? अड़तीस नंबर का जवाब देंगे सभी लोग। तो ये कटिहार जिला में है, याद रखोगे, कटिहार जिला में घोंघा झील है। गंगा नदी की दियारा भूमि, दियारा भूमि का नामांकन निम्नलिखित में किससे संबंध है? दिया, डहर, देवरा, दायरा। दियारा भूमि का नामांकन किसके थ्रू दिया गया है? दियारा भूमि का नामांकन किसके थ्रू दिया गया है, जल्दी से बताओगे। कहां से दियारा भूमि का कॉन्सेप्ट आया? तुक्का मत मारो, तुक्का मत मारो, कंफर्म बताओ। तो ये कॉन्सेप्ट दिया से ही आया है। दिया का अर्थ होता है मिट्टी का दीपक, मिट्टी का दीपक। जब बरसात के मौसम में पानी जमा होता है और पानी जब निकल जाता है तो कीचड़ जब सूखता है तो वो दिया आकार का दिख, दिखता है। एक सीरियल है दिया और बाती, कौन कौन देखे वो सीरियल बोलो तो? दिया और बाती, है ना, दिया और बाती। नेक्स्ट सवाल है, नहरों से सबसे अधिक सिंचाई बिहार के किस जगह में होती है, किस शहर में होती है, किस क्षेत्र में होती है? भोजपुर, औरंगाबाद, रोहतास या दरभंगा, कहां पर होता है? मजा नहीं आता, किसमें मजा नहीं आता?
सबसे ज्यादा सिंचाई, सबसे नहरों के माध्यम से सबसे ज्यादा सिंचाई कहाँ पे होता है? तो रोहतास बोलोगे। रोहतास में सबसे ज्यादा पराली भी जलाया जाता है। सबसे ज्यादा पराली कहाँ जलाया जाता है? तो बोलोगे ये रोहतास में जलाया जाता है, याद रखोगे रोहतास में। ठीक है, रोहतास का पराली मॉडल भी फेमस है, याद रखेंगे। रोहतास का पराली मॉडल भी फेमस है, सभी लोग याद रखेंगे। शेयर करते जाओगे, शेयर करते जाओगे। 150 आज 200 होना चाहिए, तब इसी तरह डेली सेशन मिक्स लेके आएंगे। 200 होना चाहिए आज, तब मिक्स लेके आएंगे, टेंशन नहीं लेना है, जल्दी से बताओगे। चलो अब बिहार हिस्ट्री का 20, बिहार ज्योग्राफी का 20, अब किसका होगा? अब करेंगे हम लोग सीधा सीधा वार किस पे? Bihar Current Affairs पे। चलें आगे, Bihar Current Affairs से शुरुआत करते हैं। चलिए अब आगे चलते हैं। तैयार है सभी लोग? टॉपिक वाइज लाएं? ठीक है, टॉपिक वाइज भी लाएंगे, टेंशन मत लो, टेंशन मत लो, जो बोलोगे वही लाएंगे। नेक्स्ट है, बिहार के किस शहर में बिहार का पहला बांस उद्यान बनाया जाएगा? कौन शहर में बिहार का पहला बांस उद्यान बनेगा? Bihar Current Affairs आ गया, जल्दी से बताओगे। राजगीर, बोधगया, बक्सर, पूर्वी चंपारण, है ना। पहला बांस उद्यान भारत का कहाँ बना है? तो बोलोगे पहला बैम्बू गार्डन महाराष्ट्र के अमरावती में बना है। पहला बैम्बू गार्डन महाराष्ट्र के अमरावती में बना है। पहला, देश का पहला तो महाराष्ट्र में बना है, महाराष्ट्र के अमरावती में बना है, अमरावती में बना है, याद रखोगे। और बिहार में पहला कहाँ बन रहा है? तो बोध गया में बन रहा है, बोध गया में बन रहा है, महाबोधि कन्वेंशन सेंटर में बन रहा है, 5 एकड़ में बन रहा है। भगवान बुद्ध को बांस से काफी ज्यादा लगाव था, इसलिए यहाँ पे बनाया जा रहा है, याद रखोगे। क्लियर है? नेक्स्ट सवाल है, हाल ही में आयोजित इंडिया स्किल्स राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बिहार को कितने मेडल प्राप्त हुए? इंडिया स्किल राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बिहार को कितना मेडल प्राप्त हुआ, जल्दी से बताओगे।
कौशल भारत के तहत इसका आयोजन किया गया था और बिहार को 11 मेडल प्राप्त हुआ, 11 मेडल प्राप्त हुआ, याद रखेंगे। क्लियर है, 11 मेडल प्राप्त हुआ। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस जिले में स्वरोजगार ऐप लॉन्च किया गया था और इस ऐप को अन्य जिलों में भी अभी लॉन्च करने की तैयारी चल रही है? यानी कि स्वरोजगार ऐप मॉडल किस जिला का फेमस हुआ है? जैसे पूर्णिया का कुपोषण मॉडल फेमस हुआ है, जैसे बक आपका चंपारण का चनपटिया मॉडल फेमस हुआ है, जैसे रोहतास का पराली मॉडल फेमस हुआ है, उसी तरह स्वरोजगार ऐप मॉडल किसका फेमस हुआ है जल्दी से बताओगे? स्वरोजगार ऐप मॉडल किसका फेमस हुआ है? घर बैठे लोगों को काम दिया गया है, ये होगा कोई नहीं, ये होगा बक्सर, है ना। बक्सर जहां पे बन रहा है काला हिरन संरक्षण केंद्र, बक्सर जहां पे बन रहा विश्वामित्र मुनि का आश्रम, बक्सर जहां पे बक्सर सेंट्रल जेल है, बक्सर जहां पे ताड़का वध स्थल है, बक्सर जहां पे गंगा नदी प्रवेश करती है, बक्सर जहां पे अश्वगंधा कॉरिडोर स्टार्ट होता है। ठीक है, धोखा सभी लोग खा गए यहाँ पे। बिहार सरकार पशुपालन को बढ़ावा देने के लिए मुर्रा भैंस की खरीदारी पर कितना प्रतिशत का अनुदान देगी? इस साल भी 50 करोड़ राशि बजट में आवंटन किया गया है। पशुपालन पे ध्यान दिया गया है। मुर्रा भैंस क्या होता है, है ना, सामान की तुलना में तीन गुना दूध देती है, डेयरी प्रोडक्शन बढ़ेगा, तीन चार लाख कीमत होता है, किसान खरीद ही नहीं पाएगा, तो कितना अनुदान दिया जाएगा? गईल भैंस पानी में, कहावत है ना, तो उसी तरह मुर्रा भैंस अगर कोई खरीदोगे तो सरकार कितना प्रतिशत का अनुदान देगी? मुर्रा भैंस पे 40% का अनुदान सरकार देगी, याद रखोगे। किस राज्य की पुलिस सभी अपराधी के रिकॉर्ड को उचित रूप में डिजिटल तरीके से रखने के लिए चक्र ऐप लॉन्च किया है? लॉलीपॉप सवाल, चक्र ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? चनपटिया एक स्वरोजगार मॉडल था। चनपटिया स्टार्टअप क्या था कि चंपारण में जब कोरोना में लोग वापस आए थे तो रोजगार दिया गया था, वहीं पे रोजगार दिया गया था और वो रोजगार से काफी लोगों को रोजगार मिला, है ना। उसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे।
बताइए साक्षी। चलो, तो ये बिहार के द्वारा लॉन्च किया गया चक्र ऐप। बिहार में बहुत सारा ऐप है, आपको बताओगे कौन कौन सा ऐप है बिहार में। चक्र ऐप के अलावे कौन कौन सा ऐप है बिहार में? दृष्टि ऐप है, बिहान ऐप है, इंद्रब्रज ऐप है, है ना, वंडर ऐप है, अनमोल ऐप है, भाव्या ऐप है। बताओगे कौन कौन ऐप का क्या काम है? मैं लिख रहा हूं इंद्रब्रज ऐप है ना, वज्रपात की सूचना देने के लिए, अनमोल ऐप गर्भवती महिला के लिए, वंडर ऐप गर्भवती महिला के लिए, सुविधा ऐप है ना, ऊर्जा विभाग का है बिजली बिल के लिए, बिहान ऐप है ना, बिहान, दृष्टि ऐप, दृष्टि ऐप, अभी एक आया भाव्या ऐप, भाव्या ऐप। तो ये सारा ऐप बताओगे। भाव्या ऐप क्या है? मरीजों का पुर्जा इलेक्ट्रिक होगा, डिजिटल तरीके से होगा। सारा ऐप के बारे में बता दिए, याद रखोगे। चलो नेक्स्ट है, बिहार सरकार प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के रूप में पहला, पहला याद रखोगे, प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो शंकर मिश्रा, मिथिलेश मिश्रा, अनूप कुमार, मनोज कुमार। जल्दी से बताओगे प्रथम अपीलीय अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, फटाफट बताएंगे। तो ये हैं मिथिलेश मिश्रा, नाम याद रख लोगे। हाल ही में बिहार के किस बाल वैज्ञानिक का चयन इंस्पायर अवार्ड के लिए हुआ है? सूरज प्रताप, प्रिया कुमारी, मोहन कुमार, सुजाता कुमारी। किसका चयन हुआ है जल्दी से बताओगे। तो सूरज कुमार और प्रिया कुमारी दो लोग हैं, उपर्युक्त में एक से अधिक होगा, याद रखेंगे। बिहार में चाय की खेती कोई करता है, चाय सबसे ज्यादा कहाँ होता है? तो बोलोगे किशनगंज में होता है। किशनगंज में कहाँ होता है? तो किशनगंज का पोढ़िया प्रखंड में होता है, पोढ़िया प्रखंड में होता है। तो चाय की खेती करने वाले किसान को भारत सरकार कितना प्रतिशत का अनुदान देने की घोषणा की है? भारत सरकार कितना प्रतिशत के अनुदान देने की घोषणा की है? तो याद रखोगे चाय है ना, चाय, सेब, अश्वगंधा है ना, अश्वगंधा, ठीक है, सहजन, सहजन जानते हो, ड्रम स्टिक, ये सारा पे 50% का अनुदान मिलेगा, याद रखोगे। 50% का अनुदान मिलेगा, याद रखेंगे। क्लियर है?
भारत के किस मेट्रो ट्रेन में बिहार का भोजन लिट्टी चोखा और बिहार का पर्यटन का प्रचार किया जाएगा? शायद आप लोग देखे भी होंगे, प्रचार किया जा रहा है बिहार के भोजन और बिहार के पर्यटन का प्रचार किया जा रहा है। बोगियों में नजर आएगा बिहार का भोजन और बिहार का पर्यटन। नहीं सुनील, 25% अलग बोले हैं, 25% अलग बोले हैं, जैविक खेती का प्रोत्साहन पे 25% बोले हैं, ठीक है। तो ये दिल्ली मेट्रो में किया जाएगा, याद रखोगे दिल्ली मेट्रो में। इको टूरिज्म के तहत बिहार में कितने पर्यटन स्थल को विकसित किया जाएगा? इको टूरिज्म के तहत 5, 6, 7, 8, काफी अच्छा सवाल है। इको टूरिज्म के तहत बिहार में कितने स्थल विकसित किए जाएंगे, कहां कहां किया जाएगा? राज राजगीर और वाल्मीकि नगर से इसका शुरुआत किया गया है। कहां से शुरुआत किया गया है? राजगीर और वाल्मीकि नगर, है ना। वाल्मीकि नगर में इको टूरिज्म बनाने की शुरुआत कर दिया गया। ये दो जगह है, इसके अलावे भी छह जगह होगा। पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, कैमूर, नालंदा, है ना, मोतिहारी, दरभंगा, गया, ये सब सभी वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, ये इसको भी बनाया जाएगा। तो टोटल जो बनाया जाएगा याद रखोगे 8 बनाया जाएगा इको टूरिज्म। कितना? आठ। आठ इको टूरिज्म टोटल बनाए जाएंगे। नेक्स्ट है डीएनबी। डीएनबी क्या होता है? डीएनबी क्या होता है जल्दी से बताओगे? डिप्लोमेट नेशनल बोर्ड, है ना। अब बताओ हमारे यहाँ जो स्वास्थ्यकर्मी लोग हैं, स्वास्थ्यकर्मी लोग हैं, उनको ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है कि नहीं है? बिल्कुल ट्रेनिंग जरूरत देने की ज़रूरत है। तो हमारे यहाँ स्वास्थ्य कर्मियों को सबसे पहला कौन सा अस्पताल डीएनबी का ट्रेनिंग दिया है? तो इसका नाम होगा मोतिहारी सदर अस्पताल। मोतिहारी सदर अस्पताल याद रखोगे। लोक शिकायत निस्तारण में बिहार के पटना को क्या रैंक मिला है? बिहार के पटना को लोक शिकायत निवारण में क्या रैंक दिया गया है? 18 दिया गया। रोहतास टॉप पे है, है ना। रोहतास इस मामले में लगातार 2 साल से टॉप पे है, याद रखोगे। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रशासन के बेहतर संचालन हेतु किस जिले के जमीन को पटना में शामिल किया गया? ये थोड़ा पुराना सवाल है। किस जिले के जमीन को पटना में शामिल किया गया, जल्दी से बोलोगे।
प्रशासन के बेहतर संचालन के लिए किस जिले के जमीन को पटना में शामिल किया गया? तो बोलोगे एक से अधिक होगा, सारण और वैशाली, सारण और वैशाली एक से अधिक। नेक्स्ट सवाल है, श्रम पोर्टल निबंधन में बिहार का स्थान क्या है? श्रम पोर्टल कुछ दिन पहले बताएं, श्रम पोर्टल यूपी वेस्ट बंगाल फिर बिहार तीसरा है, यूपी वेस्ट बंगाल फिर बिहार तीसरा है श्रम पोर्टल के निबंधन में बिहार का स्थान, याद रखोगे। हाल ही में जारी राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण आंकड़ों के अनुसार बिहार का लिंगानुपात क्या है? अभी बताया गया है कि 19 जिले में, आज ही सुबह बताए हैं, 19 जिलों में लड़कियों की लिंगानुपात 900 से कम हो गया है 1000 पुरुषों की तुलना में। लेकिन पूरा का पूरा बिहार के बारे में पूछा गया है तो 1090 हो गया है, ये फैमिली सर्वे बोलता है, याद रखोगे, है ना। 2011 का जनगणना बोलता है 918, 2011 का जनगणना बताती है हमें 918 है। हाल ही में बिहार के किस जिले में मंकी पार्क की स्थापना की गई है? मंकी पार्क का स्थापना कहाँ पे हुआ है, जल्दी से बताओगे। मंकी पार्क का स्थापना कहाँ पे हुआ है, किस जिले में मंकी पार्क की स्थापना किया गया है? तो बोलोगे अररिया में किया गया है, याद रखोगे। अररिया में रेनू पार्क, रेनू पार्क इसका नाम दिया गया। चार सवाल और है, रुक जाओगे थोड़ी देर। रेनू पार्क नाम दिया गया, याद रखोगे। हाल ही में बिहार का कौन सा जिला देश स्तर पर नेशनल वाटर अवार्ड, थोड़ा सा ये पुराना सवाल है। हाल ही में किस व्यक्ति को माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता अवार्ड दिया गया? माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता अवार्ड किसे दिया गया? तो बोलोगे अमरेंद्र कुमार आर्य हैं, सारण जिले के रहने वाले हैं, सारण जिला का रहने वाले हैं, याद रख लोगे। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में खेती का पैदावार बढ़ाने के लिए ड्रोन का ट्रायल किया जा रहा है? पहला ड्रोन का ट्रायल करने वाला, ड्रोन से कीटनाशक दवाई का छिड़काव करना या ड्रोन का ट्रायल करने वाला जिला कौन सा है? पटना, बक्सर, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर। फटाफट बताऊंगे, फटाफट बताएंगे जल्दी से। तो ये पटना है, याद रखोगे। आज का अंतिम सवाल, ई निश्चय पोर्टल, ई निश्चय पोर्टल किस विभाग ने लॉन्च किया है? कृषि विभाग, पंचायती राज विभाग, शिक्षा विभाग या गृह विभाग?
तो पंचायती राज विभाग के द्वारा किया गया है। नल जल में जो शिकायत है, नल जल के तहत जो कल बने हैं उसमें शिकायत को दूर करने के लिए। मैं आप सभी को बता दूं कि मेरा एक क्लास सुबह नौ बजे होता है बिहार डेली करंट अफेयर्स का, और एक क्लास होता है शाम को छः बजे। छः बजे वाला में बताओगे, ऐसे ही करना है कि टॉपिक वाइज करना है, ठीक है। रेगुलर दोनों क्लास में जुड़ोगे, पीडीएफ हमारे ग्रुप में मिल जाएगा, चेतन सर टेक्स्ट बुक या चेतन सिंह जी के में सर्च करोगे, ठीक है। और बाकी बीपीएससी का कोर्स या टीचर का कोर्स Chetan S code use करके ले सकते हैं, चेतन एस कोड यूज करके ले सकते हैं। चलो bye bye all of you. कैस, कैसा लगा सेशन जरूर बताओगे सभी लोग, सेशन कैसा था। Good night, good night all of you, good night. चलो bye bye all of you, bye bye. Okay, topic wise try करेंगे, ठीक है।